केजरीवाल एक नंबर का भ्रष्ट है, मुसलमानों के वोट लेने के लिए कहता है मंच पे हमें दाढ़ी चाहिए। सिराज साहिल दाढ़ी नहीं रखता है, उसको ना भाषण कराओ, कोई मुल्ला लाओ जो दाढ़ी हो। तू इस तरह की राजनीति करेगा। दलितों को राजेंद्र पाल गौतम को मंत्री बना दिया, लेकिन एक बार बीजेपी ने विरोध किया, तूने उसको मंत्री पद से हटा दिया। केजरीवाल एक नंबर का नकारा, निकम्मा, भ्रष्ट मुख्यमंत्री है, करोड़ों रुपए में टिकट बेच रहा है। मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, राघव चड्डा, मनीष सिसोदिया, दिलीप पांडे, आतिशी जो गुप्ता हैं, दो गुप्ता जो राज्यसभा सांसद बने, ये लोग जो है किसी ईमानदार पत्रकार का फोन भी नहीं उठा सकते हैं। आप लोग करके देख लीजिएगा और सिर्फ एक सवाल पूछिएगा कि कितने पैसे में आम आदमी का टिकट बिक रहा है। कोई तीन करोड़ दे रहा है तो आप तेरह दोगे तो टिकट कट के आपको मिल जाएगा। ये है अरविंद केजरीवाल।
एक नारी के साथ जब अन्याय हुआ, वो भारत की नारी थी, भारत की बेटी थी बिल्किस बानो, जब उसके बारे में पूछा गया आम आदमी पार्टी के लोगों से, तो मुख्यमंत्री ने अपने मुंह को सिल लिया और उप मुख्यमंत्री ने कहा कि हमें इससे कोई मतलब नहीं है। यानी आप सत्ता में हो और आपको जुल्म और अत्याचार होते हुए देखोगे, आपको कोई मतलब नहीं है, इसलिए कि वो मुस्लिम है। अरे वो मुस्लिम नहीं है, वो भारत की बेटी है बिल्किस बानो। अरविंद केजरीवाल को दिल्ली में भी जवाब देना पड़ेगा, गुजरात में भी जवाब देना पड़ेगा।
कि भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी ऐसे नुमाइंदे को विधायक और निगम पार्षद बनाती है जो जबान ना खोल सके। हमारे यहाँ ऐसे लोग आएंगे तो दिल खोल के अपनी बात कहें।
तो आज़ादी को एक साल में नहीं आई थी और हमारे इस मंच के माध्यम से मैं समझता हूँ इस बारी आज़ादी आएगी दिल्ली में, इस बारी आज़ादी आएगी।
हम बीजेपी, आम आदमी, कांग्रेस को ये सिखा देंगे, ये दिखा देंगे कि तुम जब पचासी परसेंट पे सेंध लगा सकते हो तो पचासी परसेंट जो है पंद्रह परसेंट पे भी लगा सकता है। हम उनकी सीटों पे भी कैंडिडेट खड़ा करेंगे और जीतेंगे।
ए मेरे दिल्ली के लोगों, तुम खूब बजाओ थाली, जो वादे किए बीजेपी ने वे सब गए हैं अब खाली। जय भीम।
दिल्ली एमसीडी में पिछले तीन बार से बीजेपी काबिज़ है। उसने दो इलाकों की बिल्कुल अनदेखी की है। एक मुस्लिम बहुल बस्तियां और दलित बहुल बस्तियां, वहाँ पे उन्होंने अपनी सिविक कम्युनिटीज़ का बिल्कुल अभाव है। वहाँ आप जाइए, कूड़े के ढेर मिलेंगे, नाले मिलेंगे, खुली नालियाँ मिलेंगी और जो स्वास्थ्य और शिक्षा की भी सुविधाएं वहाँ बिल्कुल ना के बराबर है। इसी तरीके से आम आदमी पार्टी जो अपना पीठ थपथपाती है कि हमने स्वास्थ्य पे बहुत काम किया है, तो उसने स्वास्थ्य की सेवाएं भी, ख़ासतौर से मोहल्ला क्लिनिक पौश दिल्ली में तो जहां उसने पाँच बनाई, दस बनाई, उसके मुकाबले में जो अनऑथराइज एरिया है जहां पे ज़्यादा बीमारी है वहां पे एक बनाई या दो बनाई। इसी तरीके से शिक्षा जिस पर अपना वो पीठ थपथपाती है, उसने सिर्फ जो पहले से मौजूदा स्कूल थे उनके रेनोवेशन किया या उन पे कमरे ऐड किए, जबकि सच्चाई ये है कि अनऑथराइज कॉलोनियों में पहले से स्कूल ही मौजूद नहीं थे। जब स्कूल ही मौजूद नहीं थे तो वो स्कूल का, उनकी जो शिक्षा नीति का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। हमने कहा भी अरविंद केजरीवाल को कि आप अनऑथराइज एरियो में मुस्लिम और दलित बहुल बस्तियों में स्कूल बनाइए। उन्होंने हमसे वादा करा हम बनाएंगे। उन्होंने दिल्ली वक्फ बोर्ड को कहा भी कि ढाई सौ स्कूल वो मुस्लिम इलाकों में बनाएंगे और दलित इलाकों में बनाएंगे। काम शुरू भी हुआ, लेकिन जैसे ही उनको उन्होंने ऐलान किया और वोट मिल गया, उसके बाद उन्होंने वो प्रोजेक्ट वापस ले लिया। तो सवाल अब ये है कि अरविंद केजरीवाल जिन वादों से सत्ता में आए थे, उन्होंने ये कहा था कि हम सांप्रदायिक से, सांप्रदायिकता जो है भ्रष्टाचार से ही बड़ा मुद्दा है। आज वो हिंदुत्व के बड़े खिलाड़ी बन गए। यानी जब जब मुसलमानों पे कोई तकलीफ आई, चाहे वो कोविड आया हो, तब उन्होंने जमातियों पे कोविड का इल्ज़ाम लगाकर जमातियों को जिम्मेदार ठहराया और उसके नतीजे में जमाती पूरे हिंदुस्तान में टारगेट हुए। पुलिस ने उन्हें बंद किया, फिर कोर्ट ने उन्हें छोड़ा और सरकारों को फटकार लगाई कि तुमने जमातियों को क्यों इस तरीके से परेशान किया और उसका कसूरवार अकेले केजरीवाल हैं। दूसरे नंबर पर जब दिल्ली दंगा हुआ, दिल्ली दंगे में जहाँ पर दिल्ली कट रही थी, जल रही थी, मल रही थी, लोग अपने कारोबार खो रहे थे, लोग अपने अजीज़ों को खो रहे थे, उस टाइम अरविंद केजरीवाल मौन धारण करके गांधी समाधि पे बैठ गए थे। ये नहीं कि अपने अपने अड़सठ विधायक ले जाके वहाँ पे बैठ जाते और वहाँ लोगों की जान बचाते। इसी तरीके से जब शाहीन बाग में सी ए एन आर सी का प्रोटेस्ट हो रहा था, तब अरविंद केजरीवाल का कहना ये था कि अगर दिल्ली पुलिस मेरे हाथ में होती तो मैं आधे घंटे में शाहीन बाग खाली करा देता। इसी तरीके से जब C R C A N R C protesters पे जब दिल्ली पुलिस ज़ालिमाना कार्रवाई कर रही थी मेरे जामिया के बच्चों पे, तब उस पर यू ए पी ए लगाने की जब बारी आई तो इसी अरविंद केजरीवाल ने उनकी अप्रूवल दी थी। और उससे भी बड़ी बात आप ये देखें, जब भारतीय जनता पार्टी जब जहांगीरपुरी में इनके मुसलमानों के घरों पर बुलडोजर चला रही थी, तब आम आदमी पार्टी उसके साथ जाके खड़ी हो गई और उसने कहा कि ये बांग्लादेशी और रोहिंग्या हैं, उससे पहले वो लोग उनको वोट दे रहे थे। तो ये जो आम आदमी पार्टी का जो चरित्र है, और एक जो सब पूरे पूरे हिंदुस्तान ने देखा वो ये कि एक नारी के साथ जब अन्याय हुआ, वो भारत की नारी थी, भारत की बेटी थी बिल्किस बानो, जब उसके बारे में पूछा गया आम आदमी पार्टी के लोगों से, तो मुख्यमंत्री ने अपने मुंह को सिल लिया और उप मुख्यमंत्री ने कहा कि हमें इससे कोई मतलब नहीं है। यानी आप सत्ता में हो और आपको जुल्म और अत्याचार होते हुए देखोगे, आपको कोई मतलब नहीं है, इसलिए कि वो मुस्लिम है। अरे वो मुस्लिम नहीं है, वो भारत की बेटी है बिल्किस बानो। तो सवाल अब ये है कि अरविंद केजरीवाल को दिल्ली में भी जवाब देना पड़ेगा, गुजरात में भी जवाब देना पड़ेगा।
तो आज़ादी को एक साल में नहीं आई थी और हमारे इस मंच के माध्यम से मैं समझता हूँ इस बारी आज़ादी आएगी दिल्ली में, इस बारी आज़ादी आएगी।
कि तुम जो कहकर आए थे कि हम साफ सुथरी राजनीति करेंगे, लेकिन अब तुम क्या कर रहे हो? अब तुम सांप्रदायिक हो गए, अब तुम भ्रष्टाचारी हो गए। और भ्रष्टाचार के भी नाम पर जब एक उनके दलित मंत्री ने बाबा साहब की प्रतिज्ञा पढ़ दी तो उसको मंत्रालय से हटा दिया, लेकिन दूसरी तरफ उनका मंत्री करप्शन के आरोप में जेल में बंद है इतने दिन से, उसको मंत्रालय से नहीं हटाया। एक उनके काउंसलर ने जब एक दिल्ली दंगों में उसका नाम आया तो ये कहा कि इसका नाम ताहिर हुसैन है, इसे डबल सजा दो।
लेकिन मनीष सिसोदिया का नाम आ गया अब शराब घोटाले में, उनको तो मंत्रालय से नहीं हटाया। तो ये जो दोगली राजनीति है अरविंद केजरीवाल की, इसके खिलाफ है हम। और ये जो जितनी अनऑथराइज कॉलोनियाँ जो आज जिस हाल में है, ये सब कांग्रेस की देन है। कांग्रेस की जो मनुवादी सोच है उसकी देन की वजह से आज ये कॉलोनियाँ बैकवर्ड है। और वही सेम काम संघ परिवार करता है। संघ परिवार का तो हम क्या कहें, संघ परिवार ने तो बाकायदा ये पूरा प्लान किया हुआ है और वो ये अत्याचार करते हुए दिखना भी चाहते हैं। आपने देखा होगा गुजरात में एक मुस्लिम युवक को पोल से बांध कर पुलिस मार रही है और पब्लिक ताली बजा रही है। ये जो कल्चर डेवलप किया संघ परिवार ने, तो इन तमाम एट्रोसिटीज़ के खिलाफ आज ये हिस्सेदारी मोर्चा एक हुआ है। हिस्सेदारी मोर्चे में चंद्रशेखर आज़ाद साहब की पार्टी आज़ाद समाज पार्टी हमारे साथ है, लिबरेशन पार्टी ऑफ इंडिया हमारे साथ है, अभी और पार्टियां हमारे साथ आएंगी जो हमारे दर खुले हुए हैं। लेकिन अभी चूंकि दो दिन बचे हुए थे और हमने जितने सीटों पे भी फाइनल कर सकते थे उतनी सीटें फाइनल करके आपसे शेयर कर ली हैं। बाकी हमारे साथ ही एएसपी के जो चुनाव प्रभारी हैं दिल्ली के इंचार्ज हैं भीखूराम जैन साहब, उनसे बात कर सकते
सर हाँ सर सर आपने एक बात कही कि हम वो जो ऐसा खुलने वाले कुछ चीज़ है जलजला आ जाएगा। तो जलजला में कौन गिरने वाला है कौन धड़ाम होगा?
ये देखिए, जब जब आंधी आती है, एक आपने सुना होगा, जब जब आंधी आती है तो बहुत सी चीज़ें गिरती हैं। और आज ये जो हिस्सेदारी मोर्चा है ये आंधी के रूप में है। आंधी के रूप में इसलिए इसलिए है क्योंकि वजह ये है, आज एक शोषण की भी इंतहा हो गई है। शोषण की इंतहा हो गई है इस प्रकार कि दिल्ली की जनता को जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी ने थाली बजा बजा कर और दिए जला जला कर दिल्ली की जनता को गुमराह किया, जो जुमले कहे वो आम दिल्ली की जनता को किसे अनिभिज्ञ नहीं है। और इसी प्रकार अरविंद केजरीवाल की सरकार ने जिस प्रकार फ्री की राजनीति से दिल्ली की जनता को गुमराह किया है, और मज़े की बात यह है कि दिल्ली की जनता को समझना चाहिए कि अरविंद केजरीवाल ये जो फ्री की राजनीति कर रहा है, हर पाँच साल में तीन चुनाव आते हैं, हर घर में लगभग छः हज़ार रुपये महीने का फ्री का मुआवजा है। यानी आप समझ के चलिए कि बहत्तर हज़ार रुपये साल और तीन लाख रुपए पाँच साल में वो सरकारी रिश्वत देकर उन वोटों को खरीद रहा है। तो ये समझने की बात है, आपको अगर अपने बच्चों का भविष्य चाहिए तो ईमानदार लोगों को वोट दें। और इस मंच के माध्यम से उन लोगों का आह्वान करते हैं हम कि आप हमारे साथ जुड़ें और इस मोर्चे में जो हिस्सेदारी है, हिस्सेदारी किसे कहते हैं कि वोट हमारी राज तुम्हारा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा।
सर, राजेंद्र पाल जो आम आदमी पार्टी के नेता हैं, उन्होंने बाईस प्रतिज्ञा करी, उसके बाद अयोध्या के संतों ने सर तन से जुदा के नारे लगा, सर तन से जुदा की बात की और इक्यावन लाख इनाम की घोषणा कर दी। उस पर आपका क्या कहना है?
ये तो भारत के अंदर ये एक ऐसा एक सिस्टम बन गया है भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में कि कुछ भी कह दो वो सब माफनीय है। तो ये एक उस, इसको परिवर्तन करना पड़ेगा और परिवर्तन होगा हिस्सेदारी मंच के माध्यम से। जब लेवल प्लेइंग फील्ड होगी, यहाँ पर तो आप आप खड़े होकर बोल दीजिए, आपको कल पुलिस बंद कर देगी। लेकिन ये है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में ये सब काम हो रहा है, कोई भी आदमी गाली दे सकता है, गला काट सकता है, किसी को किसी के सर के ऊपर इनाम रख सकता है। ये तो भारतीय जनता पार्टी के
सर केजरीवाल के नेता हैं, लेकिन उन्होंने पीसी भी नहीं किया,
केजरीवाल साहब के नेता, इसलिए केजरीवाल साहब की जो बात है वो केजरीवाल साहब की बात जो है वो परिवर्तित हो गई, क्योंकि वो चाहते हैं, इसलिए नहीं करा क्योंकि वो भारतीय जनता पार्टी के वास्तव में बी पार्टी वही है।
प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया सर उन्होंने।
क्योंकि वजह यह है कि वही कहते हैं कि भारत के नोटों के ऊपर गणेश लक्ष्मी की फ़ोटो लगाई जाए, गणेश लक्ष्मी की फ़ोटो लगाने से भारत बहुत समृद्ध हो जाएगा। मैं समझता हूं कि ये जो राजनीति चल रही है ये दिल्ली की जनता को समझना है कि वास्तव वो कह रहे हैं दौड़ने लगेगी और एक रुपये में सौ डॉलर आएंगे।
अर्थव्यवस्था दौड़ने लगी कि सर उससे कह रहे हैं अर्थव्यवस्था दौड़ेगी।
ये जो मजाक चल रही है, इस मजाक में दिल्ली की जनता को समझना पड़ेगा और इसमें परिवर्तन लाना पड़ेगा। हिस्सेदारी मंच के माध्यम से हम आप तक, आपके पास ये मैसेज दे रहे हैं।
सर वो आईआईटीएन है, पढ़े लिखे हैं, अगर ऐसी सोच रखते हैं तो कैसे देखते हैं सर?
आईआईटीएन पढ़े लिखे कभी ऐसी बातें नहीं करते हैं। भारत में आईआईटीएन बहुत सारे हैं, लेकिन ये राजनीति का एक जहर घुल गया उन आईआईटीएन।
आप नहीं मानते आईआईटीएन है?
आईआईटीएन होंगे, लेकिन राजनीति के जो जहर उनके जहन में घुस गया है उससे परिवर्तन हो गया। आईआईटीएन तो भारत में बहुत हैं।
लेकिन सर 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 एक सवाल है, अस्सी बीस करने वाले लोगों के लिए तो एक चॉइस मिल गया ना, पहले प्रधानमंत्री चॉइस थे, मतलब बीजेपी, अब आम आदमी पार्टी चॉइस है।
देखिए, चॉइस तो आता रहेगा और आज जो ये गठन बना है ये चॉइस के लिए बना है, तो दिल्ली की जनता को इस चॉइस के साथ जुड़ना चाहिए ताकि
हम्म हम्म नहीं तो अस्सी बीस की बात करते हैं, हम उनके उनके लिए कह रहे हैं।
अस्सी भी है तो हम भी तो पिचासी पंद्रह की बात कर रहे हैं। पिचासी परसेंट जो बहुजन है, S C S T O B C minority, वो पिचासी परसेंट लोग हैं, उनके लिए आह्वान है इस आपके माध्यम से।
हम्म
सर, हर चुनाव से पहले दलित और मुस्लिम एकता की बात की जाती है, लेकिन वो वोट में तब्दील नहीं होता है, इसको कैसे देखें?
देखिए, ये एक प्रयास है और हम समझते हैं ये प्रयास मुतवातिर रहेगा और इस मुतवातिर प्रयास में हम लोग बार बार, देखिए, आज़ादी की लड़ाई के अगर इतिहास को आप देखेंगे तो आज़ादी को एक साल में नहीं आई थी और हमारे इस मंच के माध्यम से मैं समझता हूँ इस बारी आज़ादी आएगी दिल्ली में, इस बारी आज़ादी आएगी।
क्या फार्म
एक बार गीत सुना दीजिए, गीत।
आए।
क्या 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 फार्मूला रहेगा, किस तरीके से आप लोग इस बार चुनाव लड़ेंगे और कैसे जीतेंगे?
भाई मैं बता रहा हूँ, देखिए भाई ने सवाल पूछा कि दलित और मुस्लिम एकजुट होते हैं, वोट में परिवर्तित नहीं होते हैं। इस बार होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की जो नीतियां हैं वो उस समुदाय और समाज के व्यक्ति को तो टिकट दे देते हैं, लेकिन उसको अपना नौकर, अपना पिछलग्गू, अपना चिंटू बना के रखते हैं। वो कोई विकास नहीं कर सकता, आवाज़ भी नहीं खोल सक, बोल सकता। हमारा जो गठबंधन हुआ है, हम लोग ढाई सौ पार्टी पे चुनाव, ढाई सौ सीटों पर चुनाव लड़ेंगे।
आज़ाद समाज पार्टी AIIM, ये दो पार्टियां एक मुस्लिम नुमाइंदगी के लिए मशहूर हैं विश्व स्तर पर, और एक दलित समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं। लिबरल पार्टी मेरी है, लिबरल का नाम ही है लिबरल, उदार, जो भी आना चाहे उसका स्वागत है। हम बीजेपी आम आदमी कांग्रेस को ये सिखा देंगे, ये दिखा देंगे कि तुम जब पचासी परसेंट पे सेंध लगा सकते हो तो पचासी परसेंट जो है पंद्रह परसेंट पे भी लगा सकता है। हम उनकी सीटों पे भी कैंडिडेट खड़ा करेंगे और जीतेंगे। इन दोनों दलों को नेस्तनाबूद करेंगे। और रही बात केजरीवाल की, कि आपने पूछा आईआईटीएन है, केजरीवाल एक नंबर का नकारा निकम्मा भ्रष्ट मुख्यमंत्री है। हिंदुस्तान में उससे बड़ा नकारा व्यक्ति कोई नहीं है। करोड़ों रुपए में टिकट बेच रहा है, मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं। राघव चड्ढा, मनीष सिसोदिया, दिलीप पांडे, आतिशी, ठीक, और ये आपके जो है जो गुप्ता हैं, दो गुप्ता जो राज्यसभा सांसद बने, डी एन एन डी गुप्ता और सुशील गुप्ता, ये लोग जो है किसी ईमानदार पत्रकार का फोन भी नहीं उठा सकते हैं। आप लोग करके देख लीजिएगा और सिर्फ एक सवाल पूछिएगा कि कितने पैसे में आम आदमी का टिकट बिक रहा है। कोई तीन करोड़ दे रहा है तो आप तेरह दोगे तो टिकट कट के आपको मिल जाएगा। ये है अरविंद केजरीवाल।
सर आप हाँ, आप उसको नकारा कह रहे हैं, दिल्ली मॉडल के पंजाब के वहाँ जीत गए,
केजरीवाल गुजरात गए और
जवाब लीजिए, जवाब लीजिए, जवाब लीजिए।
आप गुजरात गए।
गुजरात में केजरीवाल गया, छोटू भाई वसावा से उसने हाथ मिलाया, आदिवासी नेता, हाथ मिला के छह दिन के बाद उनसे कहता है कि आप अपनी पार्टी मर्ज कर दो। तू इतना बड़ा नेता हो गया। रही पंजाब में, पंजाब में वो इसलिए जीता कि भारतीय जनता पार्टी ने उसको सपोर्ट कर दिया और चन्नी और सिद्धू के चक्कर में कांग्रेस बर्बाद हो गई। राजनीति समझिए, केजरीवाल जीत नहीं रहा है, केजरीवाल इसलिए जीत रहा है कि जो विरोधी वोट है वो उसको मिल जाता है। अन्ना हजारे की पीठ पे चढ़कर भ्रष्टाचार विरोधी बात करने वाला केजरीवाल, जो लोकपाल इसने नियुक्त किया, उसने आज तक कितने लोगों पे भ्रष्टाचार का मामला साबित हुआ। अमानतुल्लाह खान यहाँ के एमएलए हैं, वो अभी जो है भ्रष्टाचार में ईडी ने उनको पकड़ा, वो छूट गए। कोर्ट कहता है कि मामूली है, गलत तरीके से जो है कोर्ट अपने पद का दुरुपयोग कर रहा है, चाहे कोई जज हो। जो चीज सामने दिखाई दे रही है कि चौंतीस लोगों को उसने अपने रिश्तेदारों को नौकरी दी, वो नौकरी दी, ये साबित हो गया। जज साहब कहते हैं कि ये बड़ा मुद्दा नहीं है। और एक ताहिर हुसैन या इससे पहले केजरीवाल का जो मंत्री था, मटिया महल वाला विधायक, उसके ऊपर जो पांच लाख रुपए का आरोप लगा कि बिल्डर से ले आरोप लगा, केजरीवाल ने उसको हटा दिया मंत्री पद से। मनीष सिसोदिया को क्यों नहीं हटाया, सत्येंद्र जैन को क्यों नहीं हटाया? और राजेंद्र पाल गौतम की बात कर रहे हो, वो दलित समुदाय से है बेचारा, इसलिए उसको बलि का बकरा बना दिया। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बाईस प्रतिज्ञाएं जो हैं उसका सम्मान मोदी जी भी करते हैं।
लेकिन
जी।
सर राजेंद्र पाल गौतम ने
राजेंद्र पाल गौतम विरोध नहीं कर रहे ना पार्टी का, वो
है? क्या?
आम आदमी पार्टी का विरोध नहीं कर।
समर्थन में
हाँ, तो राजेंद्र पाल गौतम इसलिए नहीं कर रहे हैं, मेरी बात जस्टिफाई हो गई कि भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी ऐसे नुमाइंदे को विधायक और निगम पार्षद बनाती है जो जबान ना खोल सके। हमारे यहाँ ऐसे लोग आएंगे तो दिल खोल के अपनी बात कहें।
लेकिन दलित उनके समर्थन में, आप जंतर मंतर पे प्रोटेस्ट होता है, प्रदर्शन होता है, उनके समर्थन में दलित बहुजन आ जाते हैं।
हैं? हाँ, समर्थ दलित उनके समर्थन में है तो वो दलित ऐसे आदमी को वोट देगा जो वास्तविक नेतृत्व वाला है, वो है आजाद समाज पार्टी और asaduddin owaisi.
केजरीवाल के बारे में आपने इतना कहा, वो तो खुद को कट्टर ईमानदार मानते हैं।
वो एक नंबर का भ्रष्ट, नकारा, निकम्मा है ऑन रिकॉर्ड। और केजरीवाल को मैं इसलिए कह रहा हूं कि केजरीवाल जब मुख्यमंत्री बना था, उसको मुख्यमंत्री बनवाने में हमारे जैसे ईमानदार लोगों की जिम्मेदारी थी, अहमियत थी। केजरीवाल ने प्रशांत भूषण सबको हटा दिया, बड़े नेताओं को, और खुद जो है एक तरफा तानाशाही कर रहा है। केजरीवाल एक नंबर का भ्रष्ट है, मुसलमानों के वोट लेने के लिए कहता है मंच पे हमें दाढ़ी चाहिए, सिराज साहिल दाढ़ी नहीं रखता है, उसको ना भाषण कराओ, कोई मुल्ला लाओ जो दाढ़ी हो, तो इस तरह की राजनीति करेगा। दलितों को राजेंद्र पाल गौतम को मंत्री बना दिया, लेकिन एक बार बीजेपी ने विरोध किया, तूने उसको मंत्री पद से हटा दिया। तो कौन सी नेतागिरी करना चाहता है?